हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम है ना practical problem number 3 solve करने वाले हैं। तो इसका एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड चैनल लिंक अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर से शेयर करना है। अगर बेल आइकन बटन को प्रेस नहीं किया है तो तुरंत बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपको प्रिपेयर करने बोला है, कंपैरेटिव बैलेंस शीट प्रिपेयर करने बोला है for the year ended 31 March 2018 and 2019 की आपको बैलेंस शीट दी, उसके हिसाब से आपको कंपैरेटिव बैलेंस शीट प्रिपेयर करने बोला है। तो यहाँ पर जो एसेट्स एंड लायबिलिटीज हमको दिए हुए हैं उनके हेल्प से हम कंपैरेटिव बैलेंस शीट तैयार करेंगे। और हमको उसके जो पर्टिकुलर्स में सबसे पहले टॉप में है ना हमको सोर्सेस ऑफ फंड्स लिखना होगा। एंड तो यहाँ पर जो सोर्सेस ऑफ फंड्स है वो शेयर कैपिटल है, तो शेयर कैपिटल एंड ये जो रिजर्व एंड सरप्लस है इनको हमको नेटवर्थ, ये जो है ना कंपनी की नेटवर्थ होती है, share capital plus reserves and surplus हम लिखेंगे हेडिंग में एंड हम है ना नेटवर्थ फाइंड आउट कर लेंगे। उसके बाद में हम बोरोड फंड लिखेंगे, तो बोरोड फंड में यहाँ पे हमारे पास लोन है, तो बोरोड फंड में हमको लोन को लिखकर तो इसका टोटल, अ, फंड्स अवेलेबल हमको फाइंड आउट कर लेना है। मतलब टोटल फंड्स अवेलेबल में क्या क्या आएगा, तो शेयर कैपिटल आएगा, रिजर्व्स एंड सरप्लस आएगा एंड है ना लोन आएगा। उसके बाद में हमें ना application of funds find out करना है। तो एप्लीकेशन ऑफ फंड्स है ना किसका कॉम्बिनेशन होता है, वो ये है ना कॉम्बिनेशन होता है फिक्स्ड एसेट्स का एंड करंट एसेट्स का, वर्किंग कैपिटल का, सॉरी फिक्स्ड एसेट्स का एंड वर्किंग कैपिटल का। तो यहाँ पर ये जो फिक्स्ड एसेट्स का अमाउंट दिया है 1,20,000 एंड 1,50,000, और ये हम लेंगे और उसके बाद में हमको है ना वर्किंग कैपिटल फाइंड आउट करना होगा। तो वर्किंग कैपिटल का जो फॉर्मूला होता है working capital is equals to होता है current assets minus current liabilities. तो यहाँ पे स्ट्रेट हमें हमको क्लियरली करंट एसेट्स दिया हुआ है वैल्यू 28,000 एंड 27,000 एंड हमको करंट लायबिलिटीज दिया है 30,000 एंड 24,000। तो इनको, इनका डिफरेंस फाइंड आउट कर कर हम वर्किंग कैपिटल फाइंड आउट कर लेंगे और उसके बाद में हम fixed assets and working capital को सम अप करेंगे तो हमको टोटल फंड्स अप्लाइड, मतलब कितना फंड हमने यूटिलाइज किया है, अप्लाई किया है, वो हमें मिल जाएगा। तो इसका फॉर्मेट मैंने आप लोगों के लिए रेडी रखा है, तो चलिए हम सबको सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो हेडिंग हम यहाँ पर लिखने वाले हैं कंपैरेटिव बैलेंस शीट के लिए, वो टॉप में आएगी फर्स्ट सोर्सेस ऑफ, यहाँ पर हमको लिखना है सोर्सेस, सोर्सेस ऑफ फंड्स। तो सोर्सेस ऑफ फंड्स को लेकर हमको हेडिंग देनी है।
इसके बाद में इसके अंडर में क्या आएगा, कैपिटल। तो यहाँ पर जो कैपिटल हमको दिया हुआ है, capital share capital sixty thousand and seventy two thousand, तो यही हम लेने वाले हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले हम है ना यही, यही तैयार कर लेंगे कि पहले पूरे सारे अमाउंट्स हम लिख लें। Share capital sixty thousand, seventy two thousand, उसके बाद में बी यहाँ पे सोर्सेस ऑफ फंड में, क्योंकि नेटवर्थ हमको फाइंड आउट करना है तो share capital and reserves and surplus, तो रिजर्व्स एंड सरप्लस का यहाँ पर twenty four thousand and thirty thousand दिया है, तो ये हमको लिख लेना है। B reserves and surplus twenty four thousand and thirty thousand. अब हमें क्या करना है, इनको टोटल कर लेना है। इनका टोटल जो होगा वो नेटवर्थ होगी, कंपनी की जो नेटवर्थ होगी उसको कैपिटल ए से हम डिनोट कर देते हैं नेटवर्थ। कंपनी की जो नेटवर्थ है तो ये ए प्लस बी से हमको नेटवर्थ मिली है। तो यहाँ पर ये टोटल जो होगा eighty four thousand and one lakh two thousand, one lakh two thousand ये हो गया। इसके बाद में नेक्स्ट हम आएँगे बोरोड फंड्स पर। तो यहाँ पर हम हेडिंग में देंगे, लिखेंगे बोरोड फंड्स, बोरोड ये भी सोर्सेस ऑफ फंड्स के अंडर में ही आता है बोरोड फंड्स। तो बोरोड फंड्स में यहाँ पर हमारे पास क्या है, तो यहाँ पर ए ओनली एंड ओनली यहाँ पर हमको है ना लोन दिया है बोरोड फंड्स में, लोन डिबेंचर वगैरह नहीं है तो loan thirty four thousand and fifty seven thousand हम ले लेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे loan thirty seven thousand and जो डिबे इसका फिफ्टी वन थाउजेंड नेक्स्ट ईयर में, तो इंक्रीज हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, यहाँ पर इंक्रीज हो रहा है लोन के उसमें, लोन्स के इसमें। तो टोटल अभी हमको क्या लिखना है, टोटल जो बोरोड फंड्स है, तो बी पार्ट जो कैपिटल बी से डिनोट कर देता है total borrowed funds, total borrowed funds, तो यहाँ पर ओनली लोन्स है, तो टोटल बोरोड फंड्स में टोटल फंड्स बोरोड करके भी हम लिख सकते हैं। तो यहाँ पर thirty seven thousand and fifty one thousand आ गया। अभी जो नेक्स्ट हमको लिखना है, हेडिंग देना है, वो टोटल फंड्स अवेलेबल। तो टोटल फंड्स अवेलेबल ये प्रोसीजर है, इसी तरीके से आप लोगों को करना है। Total funds available, total funds available Capital A plus capital B यहाँ पर टोटल होगा एटी फोर थाउज़ेंड हमको किसकी टोटल लेनी है? तो ये हमको ध्यान देना कि ये जो एटी फोर थाउज़ेंड दिया है ये और ये थर्टी सेवन थाउज़ेंड का टोटल एंड यहाँ पर वन लैख टू थाउज़ेंड का टू थाउज़ेंड एटीन में एंड फिफ्टी वन थाउज़ेंड का टोटल हमको लेना है। तो इनका जब हम टोटल करेंगे तो हमारे पास कितना टोटल हो जाएगा? यहाँ पर, यहाँ पे टोटल हम करने पे eighty four thousand plus total eighty four thousand plus thirty seven thousand तो zero zero and zero four plus seven कितना होता है? फोर प्लस सेवन इलेवन का one carry over one one plus eight कितना हुआ? नाइन नाइन प्लस थ्री कितना हुआ? वन ट्वेंटी वन तो यहाँ पर जो अमाउंट आएगा वो आएगा वन यहाँ पे थर्टी सेवन नहीं सॉरी थर्टी फोर थाउज़ेंड है हमारा अमाउंट तो इसको हमको थर्टी फोर थाउज़ेंड लेना है। ये थर्टी फोर थाउज़ेंड ही है थर्टी फोर थाउज़ेंड तो जो अमाउंट आएगा फोर प्लस फोर कितना होता है? Eight four plus four eight and eight plus three कितना होगा? इलेवन तो वन लैख एटीन थाउज़ेंड आया। इसके बाद में यहाँ पर one lakh two thousand and fifty one thousand तो यहाँ पर zero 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 and two plus one three and ten plus यहाँ पर फाइव किया तो फिफ्टीन तो one lakh fifty three thousand आ गया total funds available that is A plus B अब इसके बाद में जो नेक्स्ट जो पार्ट टू यहाँ पर टू हम रोमन टू में लिख रहे हैं रोमन टू लिख रहे हैं, जिसमें एप्लीकेशन ऑफ़ फंड्स तो यहाँ पर हम लिखेंगे एप्लीकेशन एप्लीकेशन मतलब ये जो फंड है वो कहाँ कहाँ अप्लाई हुआ, कहाँ कहाँ पे यूटिलाइज किया गया। तो एप्लीकेशन ऑफ़ फंड्स पहले ये इतना टेबल कंप्लीट कर लेते हैं एंड फिर उसके बाद में हम जो थर्ड एंड फोर्थ कॉलम है वो हम कंप्लीट करेंगे, क्योंकि एक बार पहले सिस्टमेटिकली ये सारा अमाउंट है ना जो क्वेश्चन के हिसाब से हम है ना ले लेते हैं। तो यहाँ पर एप्लीकेशन ऑफ़ फंड में कहाँ पे अप्लाई हुआ तो फिक्स एसेट्स के लिए कितना भाई अप्लाई हुआ तो one lakh twenty thousand and one lakh fifty thousand तो हमें ये लिखना है अमाउंट एंड वर्किंग कैपिटल हमको फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हमें ना एप्लीकेशन ऑफ़ फंड्स को मैं कैपिटल ए हम लिख लेते हैं फिक्स्ड कैपिटल फिक्स्ड कैपिटल का जो अमाउंट दिया है वो हमको लिख लेना है, जो कि one lakh twenty thousand and one lakh fifty thousand है। इसके बाद में कैपिटल बी कैपिटल बी की यहाँ पर हम वर्किंग कैपिटल हम लिखेंगे वर्किंग वर्किंग कैपिटल तो वर्किंग कैपिटल में पहले वर्किंग कैपिटल का मतलब क्या होता है? Current assets minus current liabilities तो हमको है ना वर्किंग कैपिटल मिलता है। तो यहाँ पे स्ट्रेट अवे क्लियरली हमको करंट एसेट्स में जो अमाउंट है वो twenty eight thousand twenty seven thousand दिया है मतलब डिक्रीज हुआ है यहाँ पे करंट एसेट्स में। एंड करंट लाइबिलिटीज में thirty thousand and twenty four thousand दिया है। तो ये हमको लिख लेना है। तो वर्किंग कैपिटल में पहला जो हमारा अमाउंट है वो करंट करंट एसेट्स तो हम लिख लेते हैं करंट एसेट्स Twenty eight thousand, twenty seven thousand. फिर इसमें से हमको लेस करना है करंट लायबिलिटीज, तो लेस जो बी है वो करंट लायबिलिटीज। ये जो लेटर्स है हम वन टू करके भी लिख सकते हैं, ए एंड बी के जगह यहाँ पे हम वन टू करके भी लिख सकते हैं। करंट लायबिलिटीज, करंट लायबिलिटीज का जो अमाउंट हमको दिया है वो thirty thousand and twenty four thousand, तो thirty thousand and twenty four thousand. तो जब आप वर्किंग कैपिटल फाइंड आउट करोगे, यहाँ पर वर्किंग कैपिटल हम ले रहे हैं अभी, तो ये जो है हमारा बी पार्ट है, बी पार्ट जो है वर्किंग कैपिटल, वर्किंग कैपिटल ऊपर भी हमने वर्किंग कैपिटल करके लिखा है, तो बी पार्ट ये है ना, इनका आपको माइनस करना है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि है ना आपकी जो करंट लायबिलिटीज है वो मोर है rather than current assets, current asset से ज्यादा है ना करंट लायबिलिटीज है, तो ये जो आ रहा है आंसर जो आएगा वो नेगेटिव उसमें आ जाएगा आपका नेगेटिव। तो नेगेटिव उसमें आ रहा है तो हम इसको ब्रैकेट में लिखेंगे टू थाउजेंड, तो ये नेगेटिव हो गया, ब्रैकेट में टू थाउजेंड लिख लिया जाएगा। फिर उसके बाद में यहाँ पर ये जो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड ज़्यादा है, ट्वेंटी फोर थाउजेंड कम है, तो ये थ्री थाउजेंड, तो इसको ब्रैकेट में लिखने की जरूरत नहीं है हमको, three thousand as it is लिख लिया। अभी सारे ये हो गए। अभी लास्ट में हमको total funds applied, total funds applied लिखना है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे total funds applied, total funds applied, कितना फंड अप्लाई हुआ, टोटल कितना फंड यूज किया गया, तो ए प्लस बी ये कॉम्बिनेशन होगा। ए, ए मतलब फिक्स कैपिटल प्लस आपका वर्किंग कैपिटल बी का टोटल होगा। तो यहाँ पर ये वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड है, ये है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, और यहाँ पे ये ना टू थाउजेंड नेगेटिव है ना, तो one lakh twenty minus two thousand करेंगे तो कितना होगा, वन लाख एटीन थाउजेंड होगा। तो एक और आपको यहाँ पर मैं हिंट देती हूँ कि यहाँ पर जो आपका टोटल फंड्स अवेलेबल है उसका टोटल, और जैसे फर्स्ट 2018 का वन लाख एटीन थाउजेंड है, तो यहाँ पर भी वन लाख एटीन थाउजेंड ही आएगा, वो आपको ध्यान में रखना है। तो ये वन लाख एटीन थाउजेंड हुआ। फिर यहाँ पर one lakh fifty thousand and minus आप थ्री थाउजेंड करोगे, यहाँ पर माइनस आपको क्या करना है, one lakh fifty one thousand and minus three thousand आपको करना है। तो इसका जब ये माइनस करेंगे हम तो कितना हमको आ जाएगा यहाँ पर, जो यहाँ पे माइनस नहीं करना है, सॉरी, यहाँ पर हमको क्या है, ये नेगेटिव नहीं है तो one lakh fifty thousand plus हमको थ्री थाउजेंड, ये थ्री थाउजेंड नेगेटिव नहीं है तो one lakh fifty plus three thousand करेंगे तो one lakh fifty three thousand हुआ। तो इस तरीके से अब आपके पास पूरा आपका जो कंपैरेटिव ये है स्टेटमेंट में जो आपको लिखना है, कंपैरेटिव जो स्टेटमेंट हम बैलेंस शीट बना रहे हैं तो उसमें आपने ये लिख लिया। अब आप है ना आराम से एब्सोल्यूट चेंजेस कैसे हुआ, तो आप हॉरिजॉन्टल ऑर्डर में, हॉरिजॉन्टल ऑर्डर मतलब आरडी तरीके से इसका है ना कैलकुलेशन पार्ट्स कंप्लीट कर लोगे। तो यहाँ पर सबसे पहला जो अमाउंट है शेयर कैपिटल का सिक्सटी थाउजेंड एंड आपको आप नोटिस करो कि इंक्रीज हुआ है, नेक्स्ट ईयर में मतलब 2018 यहाँ पर जो है 2018 एंड 2019 का ये जो बैलेंस शीट के जो अमाउंट दिए हुए थे, हमको डेटा दिए हुए थे तो यहाँ पर हमें ना sixty thousand and seventy two thousand तो हम नोटिस करें भाई इंक्रीज हुआ तो यहाँ पर आप ट्वेल्व थाउज़ेंड लिख दोगे, क्योंकि इनके बीच का जो डिफरेंस होता है, इन दोनों के बीच का, ये दोनों है, इनके बीच का आपको डिफरेंस निकालना होता है तो इनके बीच का जो फ़र्क है वो बारह हज़ार का फ़र्क है। अभी twenty four thousand and thirty thousand के बीच में जो डिफरेंस है वो सिक्स थाउज़ेंड का होगा। अभी यहाँ पर one lakh two thousand and eighty four thousand के बीच का जो डिफरेंस होगा वो एटीन थाउज़ेंड होगा। तो यहाँ पर तो आपका है ना इस तरीके से एल शेप में मैच हो जाएगा। आपका जो डिफरेंस यहाँ पे ये टोटल करके आ गया और यहाँ पे डिफरेंस करके आपका वैल्यू सेम आ गया। ये जो एटीन थाउज़ेंड है वो सेम आता है। भले आप यहाँ से माइनस करके लो और या इनको सम अप करो। लेकिन ये चीज़ है ना, हम तो समअप हम है ना परसेंटेज के लिए समअप नहीं करते हैं। परसेंटेज के समय हम समअप नहीं करते हैं। यहाँ पर हम समअप कर रहे हैं ऐड कर रहे हैं, लेकिन परसेंटेज में हम समअप नहीं करते। हम इसी तरीके से हॉरिजॉन्टल ऑर्डर में ही निकालते हैं, तभी वो सही आंसर आता है। तो आपको ध्यान में रखना है हॉरिजॉन्टल ऑर्डर बेटर है फॉलो करने के लिए। नाउ यहाँ पर thirty four thousand and fifty one thousand के बीच में जो डिफरेंस है वो सेवनटीन थाउज़ेंड का है तो यहाँ पे हम सेवनटीन थाउज़ेंड लिख लेंगे। आ, फिर यहाँ पे टोटल फंड्स बोरोड में भी आपका सेवनटीन थाउज़ेंड ही आएगा तो यहाँ पे सेवनटीन थाउज़ेंड हम लिख लेंगे। फिर यहाँ पर आपको क्या करना है टोटल लेना है ए एंड बी मतलब eighteen thousand and seventeen thousand तो eighteen thousand plus seventeen thousand जो होगा वो थर्टी फाइव थाउज़ेंड आएगा तो यहाँ पर हम थर्टी फाइव थाउज़ेंड लिख देंगे। उसके बाद में इस तरीके से कंप्लीट कर लेंगे क्विकली तो आसान भी रहेगा। One lakh twenty thousand and one lakh fifty thousand के बीच का जो डिफरेंस है वो थर्टी थाउज़ेंड का है तो यहाँ पे थर्टी थाउज़ेंड आ जाएगा। यहाँ पे हमको लिख लेना है थर्टी थाउज़ेंड। फिर उसके बाद में यहाँ पर twenty eight thousand previous year में था और है ना टू थाउज़ेंड नाइनटीन में ट्वेंटी सेवन तो यहाँ पे है ना नेगेटिव एक तरीके से मतलब डिक्रीज आया है करंट एसेट्स में तो हम इसको ब्रैकेट में लिखेंगे वन थाउज़ेंड ब्रैकेट में लिखा जाएगा, ठीक है? नेगेटिव उसका आ गया इसलिए। फिर यहाँ पर आपका कितना है thirty thousand and twenty four thousand तो फिर डिक्रीज आया करंट लाइबिलिटीज में भी तो इसको भी ब्रैकेट में हम सिक्स थाउज़ेंड लिख लेंगे तो इस तरीके से हमको लिखना है। फिर नेक्स्ट यहाँ पर ये तो मैं आपको समझाने के लिए कि भी वर्किंग कैपिटल कितना आता है, ठीक है? तो इसका टोटल करने की हमको ज़रूरत नहीं है, इसका टोटल हम नहीं करेंगे। फिर नेक्स्ट यहाँ पर जो है, यहाँ पर इसको चाहिए तो वैसे इसका टोटल है ना, हम इसका जो टोटल है वो हम ले भी सकते हैं और लेकिन इसका टोटल लेने के लिए हमको क्या करना होता है, जो वर्किंग कैपिटल जो वो है थ्री यहाँ पर टू थाउज़ेंड है, यहाँ पर थ्री थाउज़ेंड है तो यहाँ पर ये एक तरीके से नेगेटिव इसमें आया यहाँ पर, लेकिन इसका जब टोटल लेते हैं इस तरीके से तो इसको है ना हम माइनस करके नहीं लेते हैं। इसको हम माइनस करके नहीं लेते क्योंकि ये टोटल वर्किंग कैपिटल हुआ, टोटल वर्किंग कैपिटल हुआ जो कि two thousand and three thousand इसका है। तो इसको हमको यहाँ पर इसका हम कितना मतलब इसमें जो इंक्रीज टोटल वर्किंग कैपिटल में जो इंक्रीज हुआ वो यहाँ पर वैसे देखोगे तो वर्किंग कैपिटल में इसका वन थाउज़ेंड का ही इंक्रीज हो रहा है वन थाउज़ेंड का ही इंक्रीज हो रहा है। लेकिन यहाँ पे जो डिक्रीज की ये जो चीज़ें आ रही है आपकी सिक्स माइनस वन आप करोगे तो यहाँ पर फाइव थाउज़ेंड आपका आता है। यहाँ से भी हमको हिंट मिलती है कि भाई सिक्स माइनस फाइव करो सिक्स माइनस मतलब ये सिक्स थाउज़ेंड इंक्रीज तो ये जो डिफरेंस होता है current liabilities and current assets की उसका जो डिफरेंस है वो पाँच हज़ार का डिफरेंस आपको दिखाना है, क्योंकि यहाँ पे लेस वाली चीज़ है ना कि आपको लेस कर कर लेस कर कर। तो इसमें भी वही फॉर्मूला था कि लेस वाला मेथड जब हम फॉलो करते हैं तो ये ना फाइव थाउज़ेंड यहाँ पर आपका आना चाहिए। क्योंकि लेस वाला हम मेथड जब फॉलो करेंगे तो उसके लिए हमको यहाँ पर फाइव थाउज़ेंड यहाँ पे आना चाहिए, क्योंकि करंट एसेट्स वन थाउज़ेंड फिर आप माइनस करोगे उसमें से करंट लाइबिलिटीज को तो ये ऑलरेडी नेगेटिव है तो माइनस वन थाउज़ेंड एंड फिर आपका है ना, ये पहले भी मैं आप लोगों को दिखाई थी, ये मैं आपको दिखा देती हूँ वर्टिकली ऑर्डर में हम यहाँ पे इसको टोटल कर रहे हैं। तो वर्टिकली उसमें जब आप ऑर्डर में ज़्यादा बेटर आपको समझ में आएगा ये वाला जो पार्ट है जहाँ पर दो आपके नेगेटिव उसके आ जाते हैं तब। तो आप देखोगे कि हमारा जो फॉर्मूला होता है current assets current assets current assets minus current liabilities minus current liabilities हमको करनी है। तो यहाँ पर हमको जो वैल्यू दी है वर्किंग कैपिटल के लिए okay working capital W C लिखती हूँ वर्किंग कैपिटल के लिए। तो यहाँ पे हमको करंट एसेट्स की जो वैल्यू दी है वो नेगेटिव वन थाउज़ेंड है। तो मतलब माइनस वन थाउज़ेंड में लिख लेती हूँ, फिर माइनस का साइन फिर आप देखोगे कि करंट लाइबिलिटीज की जो वैल्यू दी है तो वो भी माइनस में तो मैं माइनस सिक्स थाउज़ेंड लिख लेती हूँ। तो इस तरीके से मैंने लिख लिया। अब हमको क्या करना है? तो माइनस वन थाउज़ेंड प्लस आपका ये जो आपका हम इक्वेशन सॉल्व करते हैं ना अलजेब्रा में, उसी तरीके से माइनस वन थाउज़ेंड और ये प्लस सिक्स थाउज़ेंड हुआ तो आपको पॉजिटिव है ना फाइव थाउज़ेंड मिलता है, पॉजिटिव फाइव थाउज़ेंड। तो इस तरीके से ये फाइव थाउज़ेंड यहाँ पे हमको लिखना होता है, क्योंकि टोटल करने के लिए वर्किंग कैपिटल को टोटल करने के लिए हम यहाँ पे डिफरेंस निकालेंगे। नाउ नेक्स्ट यहाँ पे क्योंकि इसमें डिफरेंस में भी जाएँगे तो ये कैसे ना ये माइनस टू थाउज़ेंड और फिर माइनस करोगे तो वो फाइव थाउज़ेंड का ही आपका अमाउंट बन के आएगा, लेकिन ये पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो लास्ट आपका कॉलम है, यहाँ पर आपका जो टोटल आएगा वो thirty thousand plus five thousand आप लेंगे वर्किंग कैपिटल फाइव थाउज़ेंड तो थर्टी फाइव थाउज़ेंड आपका जो है डिफरेंस, क्योंकि इन दोनों का जो डिफरेंस है वो थर्टी फाइव थाउज़ेंड आ जाएगा। थोड़ा सा ये आप लोगों को कंफ्यूजन कंफ्यूजिंग लग सकता है, लेकिन प्रैक्टिस करोगे तो समझ में आ जाएगा। ये जो इक्वेशन है इसके हिसाब से, ये जो मैंने आपको वर्किंग नोट, ये वर्किंग नोट है आप लोगों के लिए, तो ये जो वर्किंग नोट मैंने बताई है तो वर्किंग नोट के हिसाब से आप मूव करोगे कि भाई working capital is equals to current asset minus current liabilities होता है, राइट। तो यहाँ पर जब आप वर्टिकली ऑर्डर में जा रहे हो कि वन थाउज़ेंड मतलब minus one thousand and six thousand मतलब ये वाला जो ब्रैकेट में सिक्स थाउज़ेंड मतलब माइनस सिक्स थाउज़ेंड, तो यहाँ पर माइनस और ब्रैकेट को डालकर आप माइनस सिक्स थाउज़ेंड को डिनोट कर दो ओपन करोगे तो minus one thousand and minus minus plus हो गया plus six thousand that means five thousand क्योंकि अपोज ये नेगेटिव है तो माइनस करोगे तो पॉजिटिव बन जाता है ना, उस हिसाब से आपको लेना है। नाउ अब हमको क्या करना है? Percentage change percentage change calculate करना है तो परसेंटेज चेंज के लिए जैसे मैंने आप लोगों को पहले भी है ना प्रीवियस दो सम हमने जो सॉल्व किया तो फॉर्मूला मैंने आपको बताया था कि percentage change percentage change find out करने के लिए percentage change is equals to is equals to amount amount of absolute change जो एब्सोल्यूट चेंज का जो अमाउंट आया हमने फाइंड आउट किया डिफरेंस फाइंड आउट किया, वो लेना है और उसको डिवाइड करना है amount of previous year previous year के अमाउंट से डिवाइड करना है। ऑफ़ प्रीवियस ईयर पिछले साल जो पहला जो फ़र्स्ट साल है उसके अमाउंट उस ईयर के अमाउंट से हमको डिवाइड करना है और मल्टीप्लाई बाय हमको करना है हंड्रेड से, ठीक है? तो यहाँ पर आपका जो twelve thousand divide by sixty thousand multiply by हम हंड्रेड करेंगे। तो हम क्या करेंगे? कौन सा कौन सा यहाँ पर हम अमाउंट लेंगे? तो ये जो सिक्सटी थाउज़ेंड एंड ये ट्वेल्व थाउज़ेंड तो ट्वेल्व थाउज़ेंड आपका एब्सोल्यूट चेंज वाला अमाउंट हुआ। एब्सोल्यूट चेंज ट्वेल्व थाउज़ेंड उसको डिवाइड करोगे आप, है ना अमाउंट ऑफ़ प्रीवियस ईयर मतलब सिक्सटी थाउज़ेंड और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करोगे। तो इस तरीके से आपको वैल्यू जो निकालनी है, वो इस तरीके से आपकी आएगी कि twelve thousand divide by sixty thousand multiply by 100 तो this two zeros got cancelled with this two zeros and this two zeros got cancelled with this two zeros. फिर six one za six six uh, two za twelve and ये ज़ीरो तो ट्वेंटी परसेंट का जो है परसेंटेज चेंज है ना आपका फ़र्स्ट है ना आइटम ये जो फ़र्स्ट शेयर शेयर कैपिटल है शेयर कैपिटल किसका आया? तो एस सी लिखती हूँ मैं शेयर कैपिटल का ट्वेंटी परसेंट का यहाँ पर इंक्रीज आया। ये भी आप नोटिस करोगे कि इंक्रीज आया। आप कंपेयर कर रहे हो ना तो साठ हज़ार से seventy two thousand capital increase हो गया। तो यहाँ पर हम लिखेंगे ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज तो यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज कर कर हमको लिख देना है। इंक्रीज हुआ भाई, उछाल आया बीस टक्के का, बीस टक्के से अमाउंट में उछाल आया। अब यहाँ पे आपको क्या लेना है? रिजर्व एंड सरप्लस के लिए तो छह हज़ार डिवाइड बाय आप ट्वेंटी फोर थाउज़ेंड करोगे, six thousand divide by twenty four thousand करोगे तो यहाँ पर ये जो सेकेंड अमाउंट जब आप कैलकुलेट करोगे तो सिक्स थाउज़ेंड को डिवाइड बाय ट्वेंटी फोर थाउज़ेंड आप करोगे मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करोगे तो ये आपका reserves R and surplus R N S आप कैलकुलेट कर रहे हो तो इसमें आपको जब कैलकुलेट करना है यहाँ पर तो वैल्यू जो आएगी वो इस तरीके से होगी two zeros got cancel with this two zeros this zero got cancel with this zero now twenty four two जा होता है फोर्टी एट तो फोर्टी एट होगा टू जा एंड फिर कितना यहाँ पे रिमेन हो गया ट्वेल्व रिमेन हो गया एंड ट्वेल्व रिमेन हो गया तो ट्वेंटी फोर फाइजा होता है वन ट्वेंटी तो यहाँ पर फाइव आएगा तो ट्वेंटी फाइव परसेंट का इंक्रीज ट्वेंटी फाइव परसेंट का इंक्रीज करके हमको लिखना है। ट्वेंटी फाइव परसेंट का इंक्रीज हुआ। तो यहाँ पर इंक्रीज कैसे पता चला? क्योंकि नेक्स्ट जो ईयर है, देखो पहला साल चौबीस हज़ार नेक्स्ट मतलब थर्टी थाउज़ेंड तो यहाँ पे हमने ब्रैकेट में नहीं लिखा तो मतलब इंक्रीज है। यहाँ पर इंक्रीज है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट से इंक्रीज हुआ है रिजर्व एंड सरप्लस भी। अच्छी बात है ना? This is a good sign for company company के लिए अच्छा साइन है कि भाई इंक्रीज हो रहा है। अब क्या करना है आपको? एटीन थाउज़ेंड अब आप है ना, ये गलती कभी भी नहीं करना। कि आप है ना twenty percent plus twenty five percent करके है ना फोर्टी फाइव लिख दो, ये गलती आप कभी भी नहीं करना। आपको क्या करना है? एटी फोर ये eighteen thousand and eighty four thousand को लेकर फॉर्मूला अप्लाई करते हुए करना है। Absolute change upon previous year multiply by hundred का। तो eighteen thousand divide by eighty four करेंगे हम। यहाँ पर थर्ड जो अमाउंट है। कुछ अमाउंट्स मैं बताऊँगी और कुछ है ना आप लोग है ना खुद कैलकुलेट करना आ, सीख जाओगे। तो यहाँ पे एन डब्ल्यू नेटवर्थ का जो हम परसेंटेज यहाँ पर निकाल रहे हैं एटीन थाउज़ेंड आपको करना है eighteen thousand upon eighty four thousand upon eighty four thousand इस मल्टीप्लाई बाय करोगे हम हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय हम करेंगे हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करेंगे। तो जो वैल्यू हमको आएगी वो यहाँ पर है ना डेसिमल्स में होगी आपकी ट्वेंटी वन पॉइंट आपको four and two eight five इस तरीके से आने वाली है। तो ये इस तरीके से जब वैल्यू आपको आएगी तो आपको आपको है ना क्या करना है? ट्वेंटी वन पॉइंट ये जो सेकेंड वैल्यू है, ये जो सेकेंड नंबर है, ये डेसिमल के बाद में जो सेकेंड नंबर है, इसको हमें ना यहाँ पे एट है, इसलिए यहाँ एट के यहाँ से एक वन देकर इसको थ्री कर देंगे और खाली हम वैल्यू लिखेंगे फोर थ्री तक, ये twenty one point four three percent तक ही हमको लिखना है। यहाँ पर हम वैल्यू लिखेंगे twenty one point four three percent और इसको हम बोलेंगे इंक्रीज तो आप है ना सिंबल दिखा दो इंक्रीज का जगह स्पेस कम पड़ती है तो सिंबल दिखा सकते हो। नाउ नेक्स्ट यहाँ पर लोन तो लोन में भी इंक्रीज हुआ है। तो देखो ना, ये तो आपको डायरेक्टली भी आप कर सकते हो कि भाई सत्रह हज़ार है थर्टी फोर थाउज़ेंड का हाफ़ होता है, सत्रह हज़ार तो मतलब फिफ्टी परसेंट से इंक्रीज हुआ है, क्योंकि seventeen thousand divided by thirty four thousand multiply by आप हंड्रेड करोगे तो जो वैल्यू आपको आपको करना है, आप इस तरीके से जो फोर्थ आपका जो लोन्स का वैल्यू है लोन्स को आप निकाल लो परसेंटेज चेंज इन लोन निकाल लो तो यहाँ पर आपका सेवनटीन थाउज़ेंड उसको divide by thirty four thousand and multiply by आपने हंड्रेड किया तो this two zeros got cancel with this two zeros this one got cancel with this और जो इंक्रीज आएगा थर्टी फोर फाइजा होता है वन सेवेंटी फाइजा वन सेवेंटी होता है और ये ज़ीरो तो फिफ्टी परसेंट का आपका इंक्रीज है ना, है। तो फिफ्टी परसेंट हमको लिख देना। और ये इससे भी क्लिक होता है, आप जस्ट देखोगे कि प्रीवियस ईयर का जो अमाउंट दिया है, उससे एग्जैक्ट हाफ़ अमाउंट अगर आपको एब्सोल्यूट चेंज के यहाँ पे मिलता है तो मतलब फिफ्टी परसेंट। ये जस्ट आपको शॉर्टकट में समझ में आने के लिए। जैसे कि यहाँ पे है ना छह हज़ार है, ये इसका है ना चौथा भाग है चौबीस हज़ार का, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, सिक्स फोर ज़ा तो आप टेबल के हिसाब से भी सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, तो इसका मतलब फोर ज़ा मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट, सौ परसेंट में से पच्चीस टक्का, पच्चीस टका तो ट्वेंटी फाइव परसेंट हो गया। अभी यहाँ पे सेवनटीन टू ज़ा थर्टी फोर मतलब हाफ़, तो इसका मतलब हाफ़ मतलब फिफ्टी परसेंट हो गया, तो यहाँ पर हम फिफ्टी परसेंट इंक्रीज कर कर लिखेंगे, फिफ्टी परसेंट इंक्रीज, इस तरीके से आपको लिखना है। फिर ये सेम आप यहाँ पे भी लिख दोगे फिफ्टी परसेंट इंक्रीज, यहाँ पे भी फिफ्टी परसेंट इंक्रीज लिख देंगे हम। अभी यहाँ पर क्या वैल्यू आएगी तो आपको सम अप नहीं करना है, आपको थर्टी फाइव थाउजेंड को divide by one one eighteen one lakh eighteen thousand करना है। इसी तरीके से आपको है ना कैलकुलेट करना होगा ये वाला जो टोटल फंड्स अवेलेबल है, टोटल फंड्स अवेलेबल का जो भी चेंज वैल्यू है वो थर्टी फाइव थाउजेंड आप डिवाइड करोगे वन लैख एटीन थाउजेंड से एंड मल्टीप्लाई बाय जब हंड्रेड से करोगे तो वैल्यूज को करके देखो, कैलकुलेट कर कर देखो। थर्टी फाइव हंड्रेड को जब आप वन वन एट से जब ही थर्टी फाइव हंड्रेड को वन वन एट से आप डिवाइड करोगे तो फिर आपको डेसिमल्स में वैल्यूज मिलने वाले हैं, आपको वैल्यू मिलेगी twenty nine point six one zero इस तरीके से मिलेगी। तो खाली आप टू डिजिट्स तक ले लो तो twenty nine point six six percent आपकी जो टोटल फंड्स अवेलेबल वैल्यू आ जाएगी। सेम आपको यहाँ पे लिख देना है twenty nine point six six percent increase हुआ, सिंबल दिखा दो इंक्रीज का। अभी नेक्स्ट यहाँ पर आप देखोगे कि थर्टी थाउजेंड, थर्टी फोर जा, थर्टी फोर जा होता है। देखो अभी मैं आपको डायरेक्ट बताती हूँ, ये थर्टी थाउजेंड एंड ये वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, तो थर्टी फोर जा वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी होता है। फोर जा, फोर जा मतलब फोर्थ पार्ट मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो यहाँ पर आप directly twenty five percent formula use करना है, फॉर्मूला यूज करो। एक बार आपको ट्रिक आ गई तो ट्रिक के हिसाब से भी आप क्विकली जो इजी कैलकुलेशन है वो कर सकते हैं, ताकि आपका समय ना जाए। अगर आपको वर्किंग नोट नहीं पूछा तो फिर वर्किंग नोट कर करके बार बार फायदा नहीं है ना आप लोगों को। फिर यहाँ पर वन थाउजेंड अपॉन आपको twenty eight thousand multiply by hundred करना, one thousand upon twenty eight thousand upon twenty eight thousand multiply by hundred करेंगे तो जो वैल्यू आएगी आपको ये यहाँ पर आपको है ना नेगेटिव मतलब थ्री पॉइंट फाइव सेवन इस तरीके से, मतलब ये जो आप लोगों को ये राउंडेड फिगर बनाना होगा। हमेशा हम लोगों को रेडी राउंडेड फिगर नहीं मिलता है, डेसिमल्स में हमको वैल्यू मिलती है। तो यहाँ पर भी है ना आपको three point five seven one four इस तरीके से, तो जैसे मैंने आपको कहा कि टू डिजिट्स में ही खाली आपको नंबर लेना है, तो ये three point five seven percent जो कि इंक्रीज है, क्या है, इंक्रीज है वैल्यू में। इसी तरीके से देखो सिक्स फाइव कितना होता है, थर्टी होता है, तो यहाँ पे फाइव है तो मतलब ट्वेंटी परसेंट, फिफ्थ पार्ट मतलब वन फिफ्थ हो गया ना, सिक्स फाइव मतलब फिफ्थ पार्ट मतलब ट्वेंटी, ट्वेंटी परसेंट, तो आप यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट कर कर आप लिखोगे। और यहाँ पे डिक्रीज का सिंबल दिखाना है, सॉरी नॉट इंक्रीज, यहाँ पे डिक्रीज हुआ है।
ये जो है वैल्यू में डिक्रीज आया है, लो करंट एसेट्स में, करंट लायबिलिटीज में यहाँ पर डिक्रीज आया है, तो यहाँ पे डिक्रीज का सिंबल दिखाएँगे, इसमें भी डिक्रीज हुआ है, डिक्रीज का सिंबल हमको दिखा देना। अभी नेक्स्ट यहाँ पर ये जो फाइव थाउजेंड है, फाइव थाउजेंड अपॉन आपको क्या करना है, तो फाइव थाउजेंड अपॉन हम है ना टू थाउजेंड यहाँ पर five thousand upon two thousand करेंगे, डिवाइड बाय टू थाउजेंड करेंगे, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करेंगे तो two hundred and fifty percent का, तो यहाँ पर हम लिखेंगे two hundred and fifty percent का यहाँ पर इंक्रीज हुआ। यहाँ पर ये यहाँ पे वैसे वैल्यू में इंक्रीज हुई, लेकिन ये नेगेटिव वैल्यू है, ये क्या है, वैल्यू जो है वो नेगेटिव वैल्यू हुई, तो वर्किंग कैपिटल में इंक्रीज हुआ, लेकिन ये आपको यहाँ पर इसको इंक्रीज हुआ, बढ़ गया है ना ये। नाउ वन लाख एटीन थाउजेंड यहाँ पर ये जो है थर्टी फाइव थाउजेंड अपॉन आपको वन लाख एटीन थाउजेंड करना है, तो उसका मतलब twenty nine percent, twenty nine point six six percent. अगर एक बार आपने ये कैलकुलेट कर लिया twenty nine point six six percent, तो सेम आपका यहाँ पे भी वो ही आएगा, तो यहाँ पर जो वैल्यू आएगी वो twenty nine point six six percent that is increase, ये इंक्रीज कर कर आपको सिंबल दिखा देना है। तो इस तरीके से आपको है ना कंप्लीट करना है। तो आपको है ना ये जो परसेंटेज निकालने का जो तरीका है कैलकुलेशन, उसमें क्विक होना जरूरी है। और कुछ आपको ट्रिकी वे से भी, जैसे मैंने आपको टेबल रीड करने बोला कि बाबा टेबल के हिसाब से आप ट्वेल्व फाइजा सिक्सटी होता है, तो फाइजा मतलब ट्वेंटी परसेंट का इंक्रीज, सिक्स जो है फोर ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, फोर ज़ा मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो इस तरीके से भी आप है ना एक बार माइंड में जो हम फ्रैक्शन सीखे ना, वन फोर्थ, वन फोर्थ मतलब सौ टके का वन फोर्थ, सौ हंड्रेड परसेंट का वन फोर्थ मतलब ट्वेंटी फाइव, तो उस हिसाब से आप है ना ट्रिकी वे में भी आप उसको प्रैक्टिस कर सकते हो। तो आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए एंड ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट वाली बात है। एंड लाइक uh, करना एंड शेयर करना नहीं भूलना है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन बटन को जल्दी से प्रेस कर दीजिए। इसके लिए आपको कोई पेमेंट नहीं करना है। Thank you very much. God bless you all dear students.